मंच पे मौझूद तेलन गाना के सम्मानित मुख्य मंत्री माननी चंद्रशेकर राओ जी पंजाब के मुख्य मंत्री श्री भगवन्त मान साब तेलन गाना के चीफ सेकरेटरी साब पंजाब के चीफ सेकरेटरी साब किसानों के नेता राकेश टिकैट साब तेलन गाना से आएवे सभी मंत्री गन, MPs, MLAs सभी अधिकारी गन और हर्याना और पंजाब से आएवे उन सभी परिवारों को जिनोंने गलवान घाटी में या किसान आंदोलन में अपनों को खोया है आप सब लोगों को मेरा नमश्कार आप सब लोगों को मेरा प्रणाम दोस्तों आज हम आप सब लोगों को यहाँ पे एक सम्मान राशी तो देंगे लेकिन जो आप लोगों ने अपनों को खोया है उनकी जान की कीमत नहीं लगाई जा सकती अगर अपना कोई चला जाता है उसकी कोई कीमत नहीं होती आज इस सम्मान राशी को देने का केवल एक ही मकसद है हम आप सब लोगों को ये कहना चाते हैं कि पूरा देश आपके साथ है हमें गर्व है उन लोगों पे जिन जवानों ने गलवान घाटी में शहादत दी जिन किसानों ने देश के अंदर किसानी को बचाए रखने के लिए एक साल तक संघर्च किया और इस दौरान अपनी शहादत दी ये अंदोलन पंजाब के किसानों का नहीं था ये अंदोलन हर्याना के किसानों का नहीं था ये अंदोलन पूरे देश का था इसी लिए इसी भावना के साथ आज तेलनगाना के मुख्यमंतरी साहब तेलनगाना से आप लोगों को एक-एक सम्मान राशी देने के लिए आप सब लोगों के बीच में आए हैं हम तेलनगाना के मुख्यमंतरी साहब का भी तहे दिल से शुक्रियादा करते हैं पंजाब सरकार पहले ही उन सब परिवारों को सम्मान राशी के रूप में कुछ दे चुकी थी, आज तेलन गाना से आए हैं, यह दिखाता है कि सारा देश आपके साथ है, यह किसी एक राज्या या एक किसी वर्ग का आंदूलन नहीं था, मुझे याद है आप यह साथ आंदूलन दिल्ली के बॉर्डर पर हुआ था, और दिल्ली का मुख्यमंत्री होने के नाते मेरा, अपनी तरफ से यह एक हवन था, अपनी तरफ से मैंने भी उसके अंदर थोड़ी बहुत आहुती दी, हम जो भी कर सकते थे, हमने वो सब किया, सबसे पहले पंजाब से और हर्याना से किसान चले थे, और किसान दिल्ली के तरफ कूच कर रहे थे, और रस्ते में थे किसान, तभी हमारे पास केंदर सरकार से एक फाइल आई, कि भई, किसान दिल्ली के तरफ कूच कर रहे हैं, इन सभी किसानों को गिरफतार करने के लिए हमें दिल्ली के स्टेडियम जितने हैं उन सारे स्टेडियम को जेल बनाना है ताकि जब किसान दिल्ली में एंटर करेंगे तो उनको सब को हम जेल में कैद कर लेंगे क्योंकि जो मौजुदा जेल है वो तो इतनी बड़ी जेल नी थी कि इतने सारे किसानों को कैद किया जा से के मैं भी अंदोलन से निकला हूँ अन्ना अंदोलन से हम लोग निकले हुए और अन्ना अंदोलन के समय हमारे साथ भी यही हुआ था कि अंदा अंदोलन के समय जितने लोग रामलिला मैदान में जंतर मंतर पे आते थे उन सब को जब गिरफतार किया करती थी सरकारें तो जेलें चोटी पड़ जाती थी तो वो सारे स्टेडियम में हम लोगों को गिरफतार करते थे किसान आमदोलन उसके बाद वो स्टेडियम गाओं तो वह फाईल केंदर सरकार के पास आई इस किस्मे अच्छी थी कि वो पावर हमारे पास थी स्टेडियम को जेल में कनवर्ट करने की और हमने इतना प्रेशर हमारे उपर डाला केंदर सरकार के दवारा कि हमने करने से मना कर दिया हमने का नहीं हम स्टेडियम को जेल में कनवर्ट नहीं करेंगे और इसके बाद इतनी ज्यादा नाराज हुए सब लोग लेकिन हम किसानों के साथ खड़े रहें उसके बाद किसानों के लिए लंगर लगाने का पानी का इंत परजाम करने का, तो इस पूरे हवन में मुझे खुशी होती है कि मुझे भी मौका मिला अपने किसान भाईयों को जो संघर्ष कर रहे थे उनकी सेवा करने का, जिस तरह से वें सेवा कर सकते थे, हमने सेवा करने की कोशिश की. आज भी जब पंजाब के अंदर हमारी सरकार बनी हैं, आमादमी पार्टी के सरकार बनी हैं, हमारी पूरी कोशिश है, हमारी सबसे पहली कोशिश है कि किस तरह से किसानों की आमदनी को बढ़ाया जाए, हम पूरी तरह से इस नतीजे पे पहुँचे हैं कि जब तक किसानों की आमदनी को नहीं बढ़ाया जाएगा, किसानों की आए को नहीं बढ़ाया जाएगा, किसान देश के अंदर हमेशा दुखी रहेगा, आत्मत्या करता रहेगा, करजे में डूबा रहेगा, घर में कोई बिमार हो जाएगा, उसके लिए करजा लेगा, और करजे की साइकल के अं उन्होंने जो निर्ने लिये, एक निर्ने लिया कि अभी जब तक अगली फसल नियुगाते तब तक एक मुंगी की फसल हुगा लेते हैं, और मुंगी के ओपर पंजाब सरकार MSP देगी, ये एक ऐसा व्यक्ति निर्ने ले सकता था जो जमीन से जुड़ा हुआ है, जिसे किसा साब निर्ने लिया कि मुंगी के ओपर MSP दी जाएगी, दूसरा निर्ने लिया कि जो डिरेक्ट सीडिंग करेंगे उन सब लोगों को डेड़ अजार रुपे एकड़ के इसाब से उन लोगों को साहता दी जाएगी, आने वाले समय में भी बहुत सारे ऐसे निर्ने हम लेना जिसे किसानी को एक पंजाब के दिल्ली के अंदर हमने जितने काम किये, आज दिल्ली के स्कूलों के बारे में खूब चर्चा होती है कि खूब शानदार स्कूल बन गए, दिल्ली के अस्पतालों की खूब चर्चा होती है, दिल्ली के महला क्लिनिक की खूब चर्चा होती ह वो सारे काम भी करेंगे यहां पर, पंजाब के स्कूल भी ठीक करेंगे, पंजाब के स्कूल भी ठीक करेंगे, पंजाब में मोहला क्लिनिक भी खोलेंगे, बिजली भी सारे करेंगे पंजाब के अंदर किसानी एक बहुत बड़ा मुद्दा है तो हमारा मकसद है कि जैसे दिल्ली में हमने शिक्षा, स्वास थे बिजली को मॉडल बनाया ऐसे पंजाब के अंदर किसानी को भी आपके साथ मिलके एक model के रूप में पूरे देश ने पूरे दुनिया के सामने प्रस्तुत किया जाएगा आज एक वकील का बेटा वकील बनना चाहता है एक फिल्म एक्टर का बेटा फिल्म एक्टर बनना चाहता है डक्टर का बेटा डक्टर बनना चाहता है लेकिन किसान का बेटा किसान नहीं बनना चाहता क्योंकि किसानी फाइदे का धंदा नहीं बचा, फाइदे का सौधा नहीं बचा मुझे पूरा यकीन है कि हम लोग पंजाब के अंदर ऐसा मॉडल तयार करेंगे कि किसान का बेटा बढ़ाओ के काईगा पिता जी मुझे भी किसान बनना है मुझे किसी और धंदे के अंदर नहीं जाना है और मुझे पूरा ही विश्वास है कि पंजाब के तीन साड़े तीन करोड लोगों के साथ मिलके हम ऐसे मॉडल को तयार कर पाएंगे और ऐसे मॉडल को लागू कर पाएंगे मैं उपर वाले से प्राथना करता हूँ कि जो जो लोग शहीद हुए उन सब लोगों को भगवान उनकी आत्मा को शांती दे अपने चर्नों में स्थान दे और आप सब लोगों को इस लॉस को बरदाश्ट करने के शक्ते थे बहुत बहुत शुक्रिया